हेलो गाइस, तो मैं ले आया हूँ बॉडी बिल्डिंग की बहुत सारी नई अपडेट्स और वीडियो स्टार्ट करते हैं nick Walker की अपडेट के साथ, जिन्हें हमने काफ़ी लंबे टाइम से कवर नहीं करा है। बट काफ़ी टाइम से इस चैनल पर रेगुलर वीडियोस आ भी नहीं रहे थे मिस्टर ओलंपिया के बाद से। सो एनीवेज, nick Walker की फिजिक से पहले सबसे पहले तो क्वाड्स और हैमस्ट्रिंग्स की इस अपडेट की बात कर लें तो निक यहाँ पर बोलते हैं कि अपनी क्वाड्स को अपनी क्वाड्स को तो वो ट्रेन कर पा रहे हैं, बट अपनी हैमस्ट्रिंग्स को अभी भी उस वॉल्यूम से, उस इंटेंसिटी से ट्रेन नहीं कर पा रहे हैं और वेट कर रहे हैं उस दिन का जब वो अपनी हैमस्ट्रिंग्स को भी एक बार फिर से उसी तरह से ट्रेन कर पाएंगे, उसी इंटेंसिटी से, उसी वॉल्यूम से। और वो खुद को लकी मान रहे हैं कि उन्होंने ज्यादा साइज लूज नहीं करा अभी भी, क्योंकि वो बीच बीच में अपनी हैमस्ट्रिंग्स को पंप हल्के फुल्के वेट से कर ही रहे थे। बाकी अब अगर दूसरी निक की अपडेट देखें तो यहाँ पर निक बारबेल फ्रंट रेजेस कर रहे थे अपने फ्रंट डेल्ट्स के लिए। And man look at the vascularity, मतलब कंडीशन देखो निक की, क्या ऐसा लग रहा है कि अभी इनका कोई शो नहीं आ रहा है? कितनी ज्यादा कंडीशनिंग शार्प है, कितनी ज्यादा डिफाइंड वैस्कुलर फिजिक इनकी हो रही है, मतलब ऑलमोस्ट रेडी। निक एब्सोल्युटली एक टैंक की तरह लग रहे हैं। और इमेजिन करो कि निक अगर अभी इस पॉइंट पर ऐसे लग रहे हैं तो मिस्टर ओलंपिया के टाइम पर या फिर एक एक्चुअल प्रेप में how crazy Nick would look. एक स्टैंडर्ड सेट कर रहे हैं ये सबके लिए, निक ऑफ सीजन शेप का, साइज का, कंडीशनिंग का। एंड सबसे एक यूनिक बात तो ये है गाइस कि निक निक को आप कभी भी ट्रेन करते हुए देखोगे तो वो ईजीएस्ट से ईजीएस्ट मूवमेंट को भी इतना स्पेशल बना देते हैं। मतलब आप फील कर सकते हो जब निक ट्रेन कर रहे होते हैं वो mind muscle connection, the slow movement, the focus, हर एक रैप में अपना हंड्रेड परसेंट देना। सो मिस्टर ओलंपिया और नॉट, बट इस बात को कोई डिनाई नहीं कर सकता कि निक करंट टाइम के one of the top body builder हैं और इनकी ट्रेनिंग और फॉर्म बिल्कुल ही टॉप नॉच है। और अब मैं अगर आपको ये बताऊं जिसके लिए निक को लोग क्वेश्चंस पूछ पूछ कर परेशान कर रहे हैं कि आप अभी भी इतने लीन क्यों हो, तो इसका जवाब निक ने कुछ इस तरह दिया कि क्या अब मुझे फैट हो जाना चाहिए अगर कोई शो नहीं आ रहा है मेरा तो। मेरी इस फिजिक का मतलब है प्लान से स्टिक करना, कंसिस्टेंट रहना, तैयार रहना हमेशा, और हर एक चीज एक ही बार में नहीं खाना। मैं चीट मील्स तो लेता हूँ बट एक मॉडरेशन में, स्लीप और रिकवरी पर फोकस कर रहा हूँ बहुत ज्यादा, कार्डियो कर रहा हूँ ऑलमोस्ट डेली मॉर्निंग में, और वीक में चार बार ट्रेन भी कर रहा हूँ। सो आप खुद देख लो गाइस जिस स्टैंडर्ड की बात मैं कर रहा था कि अब अगर कोई शो नहीं भी है डजंट मीन कि आप ईज आउट कर लो खुद को, नोप, बल्कि कंसिस्टेंसी और being prepared is always the key. और इसके बाद अब बात करें goodvito की, तो ये एक बहुत बड़ी अपडेट है गाइस कि goodvito ने फाइनली अपना मौन व्रत तोड़ दिया है एंड अनाउंस कर दिया है अपनी स्टोरी के थ्रू कि अब वो अपना प्रो डेब्यू करने के लिए रेडी हैं। और गेस करो किस शो से, तो Arnold Classic ब्राजील ही वो शो है जहां पर goodvito हमें अपना प्रो डेब्यू करते हुए दिखाई देंगे, बिकॉज आई थिंक इनके स्पॉन्सर्स वगैरह भी जो हैं वो ब्राजील से ही हैं, तो वहां का एक शो पिक करना इज अंडरस्टैंडेबल। यानी कि आई थिंक अप्रैल के सेकंड वीक में जो होगा एक काफी अवेटेड प्रो डेब्यू। और अभी जो सर्जरी करवाई थी goodvito ने अपने हर्निया इशू के लिए वो सही से हो गई है काफी सक्सेसफुली, उनका बेली बटन काफी हद तक कंट्रोल में है अब। सो goodvito के लिए आसान तो ये शो भी नहीं होने वाला है, क्योंकि एक तो कुछ दिन या वीक्स जो उन्होंने वर्कआउट नहीं करा है उससे थोड़े से डाउन साइज लग रहे हैं, बट वो भी कोई इतना बड़ा कंसर्न नहीं है क्योंकि इनके पास ऑलरेडी बहुत ज्यादा मसल मास है। बल्कि बड़ा कंसर्न तो ये है कि Arnold Classic ब्राजील के लिए एक नाम निकल कर आगे आ रहा है और वो है Rafael Brandao का। तो रफाएल पहले कम्पीट करेंगे Arnold Classic ओहायो में, फिर यूके में वो कम्पीट ना करके ब्राजील चले जाएंगे, यानी कि अपनी खुद की कंट्री में कम्पीट करने। So even though guys Rafael के रफाइल के भी हमें पता नहीं है कि वो कैसे आएंगे अब स्टेज पर, बट गुडविटो के लिए एक स्ट्रॉन्ग बैटल तो उनका वेट कर रही है रफाइल के रूप में, ये तो पक्का है। क्योंकि अगर रफाइल ने 50% भी अपनी 2022 की कंडीशनिंग को नेल कर दिया with the added muscle mass, तो it's game over for Goodvito. क्योंकि गुडविटो कितने भी पीक पर आ जाएं, रफाइल की lines are just out of the world. तो मुझे तो नहीं लगता कि रफाइल के सामने अगर रफाइल अच्छे से आ गए गुडविटो के चांसेस हैं।
मेंबरशिप ज्वाइन करने का ऑप्शन अवेलेबल हो गया है। मीनिंग अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है और आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो, ये कंपलसरी बिल्कुल भी नहीं है गाइस, क्योंकि आप लोग मेरे वीडियोस को देखकर इतना प्यार देते हो, वो भी एक बहुत बड़ी चीज़ है। बट अगर आप और भी सपोर्ट करना चाहते हो इस चैनल को, तो बेस्ट तरीका है मुझे सपोर्ट करने का मेंबरशिप ज्वाइन करके। तो जो भी फिजिक कंपेरिजन वीडियोस आएंगी फ्यूचर में इस चैनल पर, वो आप स्पेशल मेंबर्स के रिकमेंडेशन पर ही आएंगी। तो ये एक रीज़न है आपके पास इस चैनल को ज्वाइन करने का। बाकी if you just want to support me and support the channel, वो एक अनदर रीज़न है।
बाकी अब नेक्स्ट बात करते हैं द मिरेकल बियर ए के Urs Kalecinski की, जो कि Arnold Classic में जाते हुए काफी कॉन्फिडेंट लग रहे हैं और I don't know how but Urs भी रिबाउंड फेज में एकदम से काफी बिगर लगने लग जाते हैं, but most of it is water, क्योंकि जब भी ये स्टेज पर आते हैं तो वो मसल मास जो हम अपडेट्स देखकर बोलते हैं कि उर्स हैज गॉटन बिगर, वो स्टेज पर बहुत मिनिमल सी लगती है, बहुत ज्यादा श्रंक डाउन सी लगती है। बैक के मामले में Ramon और Breon अब उसको काफी पीछे छोड़ चुके हैं, मतलब Breon तो पहले से ही बैक में एक सुपीरियॉरिटी होल्ड करते हैं, किसी की पकड़ में नहीं आते वो इस बारे में। बट Ramon भी अब बहुत ही आगे हैं, जिस तरह से ही brought up his back. So देखो अब आर्नोल्ड ओहायो में, वहां तो Ramon किसी को जीतने देंगे नहीं, बट अभी जो आर्नोल्ड यूके की लिस्ट आई है वहां पर ओपन डिवीजन की ही तरह से क्लासिक का लाइनअप भी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम ही है, बस एक Ramon को हटाकर बाकी सभी ऑलमोस्ट कम्पीट कर रहे हैं। तो यहाँ पर कंपटीशन तो रहेगा उर्स और Breon के बीच में, मतलब वैसे तो माइकल डबूल भी और वेस्ली विजर्स भी, बट अगर सिर्फ और सिर्फ प्लेसिंग के हिसाब से जाएं कि कौन Mr Olympia में कहाँ पर प्लेस हुआ था, तो उर्स और Breon दोनों ही आपस में बैटल करेंगे आर्नोल्ड यूके के टाइटल के लिए। वैसे अगर जजेस की बात करें तो जजेस फेवर और प्रेफर दोनों ही चीजें उर्स की फिजिक को ही करते हैं, क्योंकि यही चीज Mr Olympia के स्टेज पर भी ट्रांसलेट हुई थी इन टर्म्स ऑफ प्लेसिंग्स, जबकि Breon एब्सोल्युटली अपने करियर के बेस्ट पर थे Mr Olympia में। तो ऑनेस्टली गाइस मुझसे पूछोगे तो Breon is a superior physique और Mr Olympia के स्टेज पर भी वही थे। मतलब यस एक आर्ग्यूमेंट उर्स के फैन ये बोल सकते हैं कि Breon के लेग्स अभी भी उस लेवल पर ब्रॉटअप नहीं है, तो बॉस क्या आप सेम ही चीज उर्स के आर्म्स के लिए नहीं बोल सकते, उसकी बैक के लिए नहीं बोल सकते, क्योंकि उसके आर्म्स भी अभी उस लेवल पर ब्रॉटअप नहीं है, काफी स्मॉलर लगते हैं उनकी खुद की लोअर बॉडी के कंपैरिजन में, और इवन बैक बैक में तो नाइट एंड डे का डिफरेंस है। सो वही है गाइस जैसे रिजल्ट्स Mr Olympia में थे इन दोनों की बैटल के, मैं एक्सपेक्ट नहीं करता हूं कि वैसे ही रिजल्ट्स हमें आर्नोल्ड के स्टेज पर भी मिलेंगे। बाकी अब देखते हैं एक्चुअल में क्या होता है। और अब नेक्स्ट बात करें द बुगीमैन Blessing Awodibu की, जो अपनी अपडेट में कैप्शन में बोल रहे हैं कि 2024 एक इंप्रूवमेंट्स का सीजन है और इस साल वो टारगेट करेंगे हर चीज को, यानी अपनी फिजिक के हर एक एस्पेक्ट को बिल्कुल शुरुआत से ब्रिंग अप करना। वेल, देखो यहाँ पर ब्लेसिंग की अगर अपर बॉडी की बात करें तो एब्सोल्युटली गाइस एक काफी सुपीरियर बिल्ड है ये, मतलब टॉप के कंपेटिटर सबके सामने हैंग करने के लिए upper body is really capable enough, but lower body nope man. Even though Blessing ने अभी भी काफी टाइम स्पेंड करा है इस पर।
अपनी लोअर बॉडी को, अपनी क्वाड्स और हैमस्ट्रिंग्स को ब्रिंग अप करने के लिए। ऐसा नहीं है कि एफर्ट्स पुट इन नहीं करेगा, मेहनत नहीं करी गई है, बट रिजल्ट्स रिजल्ट्स अभी भी उस हिसाब से नहीं आए हैं। सो आई रियली फील कि ब्लेसिंग में पोटेंशियल तो बहुत है, बट जिस स्पीड से इन्होंने एक कोच से दूसरे कोच पर जंप मारी है, फिर कभी खुद से ट्रेन करने लग गए, और जिस तरह से इन्होंने अपने शोज डिसाइड करे हैं वो चीज़ ब्लेसिंग के लिए अच्छी नहीं गई पिछले कुछ टाइम में। सो इनको एक कंसिस्टेंट अप्रोच रखनी चाहिए अब इंप्रूवमेंट्स करने के लिए, और एक ही कोच के साथ स्टिक करके रहना चाहिए। कभी एक कोच या फिर कभी अब मैं खुद ही ट्रेन करूंगा, ऐसी चीज़ है फिर से एक्सपेरिमेंट नहीं करनी चाहिए अगर इन्हें एक्चुअल में फिर से एक कॉन्वर्सेशन में आना है तो, वरना लोग तो इनकी वॉल पर रिटायर हो जाओ, यू कांट डू इट जैसे कमेंट्स अभी से भर भर कर करने लग गए हैं। सो ब्लेसिंग को 300 पाउंड से भी ऊपर होने का टारगेट करना चाहिए इस लंबे ऑफ सीजन में, ताकि वो अच्छा साइज ऐड कर पाए, और सिर्फ उसके बाद ही डायल डाउन करना चाहिए फॉर इज नेक्स्ट प्रेप, क्योंकि ये चीज़ बहुत सारे एथलीट्स के साथ नहीं होती है, बट ब्लेसिंग के साथ ब्लेसिंग के साथ ये इशू है कि ब्लेसिंग बहुत ज़्यादा साइज लूज कर देते हैं जब भी वो प्रेप स्टार्ट करते हैं, और फिर वो पॉप, वो वॉल्यूम उनके फ्रेम से बहुत ज़्यादा गायब सी हो जाती है and he looks really small compare to other competitors. So आप बताओ क्या लगता है आपको, क्या ब्लेसिंग फिर से एक कॉन्वर्जेशन का पार्ट बन पाएंगे और is it over for Blessing Awodibu? बाकी नेक्स्ट बात करते हैं Rafael Brandao की, जिन्होंने रिसेंटली ही 11 वीक्स आउट की अपडेट शेयर करी है। And yes, the lean is coming up. हल्के हल्के रफाल अपनी फिजिक को लीन डाउन तो कर रहे हैं, और वैसे तो अभी सिर्फ 9 वीक्स बचे हैं रफाल के पास भी, बट ये अपडेट उन्होंने अपने 2 वीक्स पहले की पोस्ट करी है। And damn, Rafael has gotten bigger man. Rafael ने बहुत ज़्यादा मसल मास ऐड कर लिया, वो आप देख ही सकते हो, क्योंकि 2022 के Mr Olympia में तो ये डायमंड की तरह से कट लग रहे थे और अब यहाँ पर ये राउंडर एंड राउंडर लग रहे हैं। अब I don't know कि क्या हम रफाल को उस तरह से फिर से डायमंड की तरह से कट और शार्प देख भी पाएंगे या नहीं, बट एक चीज़ जो किसी को भी नहीं भूलनी चाहिए कि ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, सिर्फ 2 साल पहले ही रफाल सैमसन के साथ पूरी तरह से टो टू टो खड़े होते थे, उन्हें बीट भी कर देते थे। बस सैमसन एक स्प्री पर चले गए मसल मास ऐड करने और रफाल रफाल उस स्प्री पर थोड़ा सा लेट गए, और कोई डिफरेंस नहीं है। सो ऑनेस्टली मुझसे पूछोगे तो मुझे रफाल की फिजिक बहुत स्ट्रांग लगती है, बट अभी वाली नहीं, बल्कि जो ये 2022 के Mr Olympia में लाए थे वो वाली फिजिक। अब तो ये देखना पड़ेगा कि अपने शेप के साथ रफाल ने कितना सेक्रीफाइस करा है, क्योंकि देखो जब सैमसन एक मसल मास ऐड करने की स्प्री पर गए थे, yes Samson got huge in a very short span of time, but कोई भी उनके उस ऑफ सीजन में ऐसा पॉइंट नहीं था जहां पर सैमसन बहुत ज्यादा बल्कि लगने लगे हों या फिर ऑफ शेप में आ गए हों, बल्कि सैमसन को हमने अपने शेप को, अपनी लाइंस को मेंटेन करते हुए देखा है, बड़ी स्पीड से मसल मास ऐड करते हुए देखा है, बट अपनी वेस्ट को सेक्रीफाइस करते हुए नहीं देखा। जबकि रफाल रफाल बोल लो, जेम्स हॉलिंगसेट बोल लो, कोई भी, मतलब ये लोग तो अच्छे खासे बल्कि लगे अपने ऑफ सीजन में एक अच्छी लेयर ऑफ फैट गेन करते हुए। सो इस चीज़ के अगेंस्ट मैं हूँ नहीं। यस, आप ऑफ सीजन में नेचुरली एक बल्कि अटायर ले लेते हो, बस मेरा पॉइंट यहाँ पर यह है कि इस चीज़ से अपनी लाइन्स को, अपनी वेस्ट को सेक्रीफाइस करने का एक रिस्क बन जाता है, जो अभी रिसेंटली हमने हॉर्स एमडी के साथ भी विटनेस करा है। बस सैमसन के केस में आप जेनेटिक्स बोल लो या फिर स्मार्ट टैक्टिक्स, वो चीज़ नहीं हुई। सो रफाल से एक्सपेक्टेशंस इस वक्त बहुत ज़्यादा हाई हैं, लेट्स सी डिलीवर वो किस तरह से करते हैं। एनीवेज, मैट जेंसन के एथलीट Justin Shier, लास्ट ईयर शिकागो प्रो जीतकर क्वालिफाई तो कर गए थे मिस्टर ओलंपिया के लिए, बट रिजल्ट्स कुछ मिस्टर ओलंपिया में उनके हक में नहीं गए, उनकी प्लेसिंग कुछ अच्छी नहीं आई। बट आई मीन वो सिर्फ एक डेब्यू था मिस्टर ओलंपिया में, तो उनको इस हिसाब से जज नहीं करना चाहिए, that's fine and all. But अब जस्टिन ने डिसाइड करा है मैट के साथ डिस्कस करके कि वो पूरा एक साल लेंगे ऑफ सीजन में और अपने इस लुक को इंप्रूव करने में और अपनी फिजिक को लॉक करने में। वेल, देखो आप यहाँ देखोगे तो आपको जस्टिन की फिजिक, इनकी वेस्ट लाइन वगैरह सब अच्छी ही लगेगी। और इनफैक्ट आप यहाँ कुछ लास्ट ईयर की अपडेट्स में भी देखोगे तो आप भी बोलोगे wow man really a great physique, मतलब बहुत ज़बरदस्त फिजिक लग रही है ये। बट स्टेज पर ये चीज़ उस तरह से ट्रांसलेट ही नहीं होती। अब मैट इनको कंडीशन लाने में या पीक पर लाने में कोई कमी नहीं छोड़ते, बट वो पॉप, वो मैच्योरिटी, वो रिफाइनमेंट, इंस्टा अपडेट्स वाला, वो पूरी तरह से गायब होता है स्टेज पर। तो वही है गाइस कि आप शीशे के आगे खड़े होकर खुद को देखोगे तो आपको कोई खुद से बेहतर नहीं लगेगा। बट जब आप कॉम्पिटिशन में जाते हो, पचास आपके सामने ऐसे एथलीट्स होते हैं जो आप ही की तरह एब्सोल्युटली पील्ड फिजिक लाते हैं, तब एक्चुअल रियलाइजेशन होता है, तब कंडीशन पता लगती है, कंपैरिजन में हो तो पता लगेगा कि आप खुद कहाँ पर स्टैंड कर रहे हो। सो वही है इंस्टा पर Justin looks amazing, but standing next to other competitors अभी तो जस्टिन उस तरह से स्टैंड आउट नहीं कर रहे हैं। बाकी लेट्स सी इस गैप में, इस ऑफ सीजन में क्या ग्रोथ रहती है जस्टिन की। और जस्टिन की तरह से Ross Flanigan भी ऑफ ले रहे हैं पूरे एक साल का। सो रॉस की अगर लेटेस्ट अपडेट्स की बात करें तो ये कुछ विचित्र सी रही हैं, मतलब ये भी एंटोन वेलियंट की तरह से ही कुछ क्रेजी करने में लगे पड़े हैं। मतलब ये देखो, ये बिकनी कैटेगरी के एक एथलीट की तरह से पोस्ट कर रहे थे and he was looking hilarious. मतलब क्या है ये। एनीवेज रॉस का रॉस का बल्क अभी तक तो सही लग रहा था कुछ लास्ट अपडेट्स में, बट यहाँ पर ये काफ़ी लटके हुए से लगे, काफ़ी चबी से होते हुए। और अभी तो ये स्टार्ट ही है एक बल्क का, और यहाँ से भी एक साल का ऑफ सीजन लेना मतलब दो सौ पिछहत्तर से दो सौ अस्सी पाउंड्स तक पहुंचा देना अपने फ्रेम को। और अभी से ये ऐसे बल्कि टाइप लग रहे हैं तो I don't know man उस टाइम पर ये कैसे लगेंगे। बट ऑफ सीजन तो एक इनको चाहिए ही, उसके बिना आज के लाइनअप पर कंपेटिटिव होना is not going to be possible. मतलब ठीक है, आप कंडीशनिंग के बेस पर, रिफाइनमेंट के बेस पर प्रो शो तो जीत सकते हो, क्योंकि आई बी बी प्रो शोज भी कुछ इतने करवा रही है भर भर के हर हफ्ते कि पांच पांच कंपेटिटर्स भी नहीं होते और प्रो शो करवा देते हो कंप्लीट। तो being qualified is not difficult, but being competitive on Mister Olympia stage is going to be very difficult.
Hope guys video आपको पसंद आया हो, पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन बेल को दबा दो, इंस्टा पर फॉलो कर दो। Thank you, bye bye.